मैंने वीडियो स्टार्ट नहीं की थी तो अभी स्टार्ट कर दिया दोबारा। चलो ठीक है। तो यार हमारे देखो हर कोई इसलिए इन्वेस्ट करता है कि चलो यार हमारा कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत अर्न हो जाएगा, ठीक है, हमारे बच्चों का थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ ज़रूरियात पूरी हो जाएंगी, लेकिन ये ये इनको एहसास नहीं होता। इसलिए मैं इनको उल्लू के पट्टे कह रहा हूँ। मैं इनको आ, मतलब <laughs> इतनी नहीं देनी चाहिए वैसे, लेकिन मुझे दर्द होता है इस चीज़ का, ठीक है, मुझे एहसास है, क्योंकि मुझे पता है कि जो लोग मेरे पास आते हैं बेचारे स्टूडेंट रो रहे होते हैं, खासकर मुझे स्टूडेंट का एहसास होता है जो बेचारे यूनिवर्सिटीज़ में कॉलेजेस में होते हैं, जिनको आठ दस हज़ार बाप की तरफ से मिलता है, वालिदैन की तरफ से, उनका अपना खर्चा होता है, वो फिफ्टी डॉलर इधर डाल देते हैं और फिफ्टी इनको फ़ी भी दे देते हैं निकाल निकाल के। बेचारे दो दो तीन तीन हज़ार वो खर्चा निकालते हैं, उसके बाद इनको फ़ी देते हैं और इनको इनसे सीखते तो टग्गा इन सिखाते हैं ये, ये बस चार पांच लाइनें लगवाना सिखा देते हैं और वो बेचारा आता है फिफ्टी वो भी देता है स्टूडेंट एक बेचारा, उसके बाद वो सौ एक और इन्वेस्ट करता है वो भी दे बढ़ता है। तो क्या फ़ायदा यार। आप गोरों को सिखाओ भाई जिनके पास पैसा है, जो इस चीज़ का बर्दाश्त भी बर्डन कर सकते हैं। यार ये कौम पहले से इतने बड़े गलीज़ हुक्मरान आए हुए हैं इस मुल्क के ऊपर, जब से बना है मुसल्लत हैं, तो इस कौम को तो ना लूटो यार, कम से कम इसका तो कुछ तो एहसास करो। इसमें बड़े गरीब लोग हैं, तो या फिर इसमें आप किसी आते भी हो जाते भी हो तो किसी पैसे वालों को लूटो, कोई नवाज शरीफ शहबाज शरीफ ऐसे को पकड़ो, ठीक है, उनको इन्वेस्टर के पास जाओ, ऐसे इन्वेस्टर के पास। हम गरीबों को क्यों लूट रहे हो? एक तो हमसे फी ले रहे हो, दूसरा हमें सिखाते कुछ नहीं हो, तो जब नाम बता दे तो आपको भी पता होता है कि इस बंदे को आगे लॉस होगा। एक आपसे फी लेते हैं वो, दूसरा क्या करते हैं, इनकी इतनी घटिया सोच है यार, ठीक है, इन लोगों की जो लोग स्कैमिंग करते हैं कि देखो ये आपको अपने रेफरल्स के ऊपर अकाउंट बनवाते हैं। एक अकाउंट से यार अगर आप सौ डॉलर इन्वेस्ट करते हो ना, ज्यादा से ज्यादा भी इनको मिले तो छह से सात डॉलर मिलता है जब आपका अकाउंट वॉश हो जाता है। इनको कमीशन छह से सात डॉलर, हजार या बारह सौ, तो ये उसके लिए आपका पूरा अकाउंट वॉश करवा देते हैं। आपको अपने रेफरल के ऊपर कह देते हैं, हमारे रेफरल के ऊपर अकाउंट बनाओ, हम आपको सिग्नल देंगे, फलां करेंगे, ये करेंगे। तो इनको एहसास नहीं होता कि यार वो बेचारा कहाँ से लाया है इतनी अमाउंट, वो कैसे कर करके लाया है, किससे लोन ली है उसने, उसके घर के हालात कैसे हैं, उसके बच्चे होंगे, बीवी होगी, तो उसका सर्कल कैसे चलेगा। लेकिन इनको नहीं एहसास होता। ये चीज़ें आपको फिर खुद को समझनी होगी। इसलिए मैं थोड़ा सा जज्बाती हो जाता हूँ, क्योंकि गर्म खून है, नौजवानी है, तो ये चीज़ें मुझसे बर्दाश्त नहीं होती। मैं बिल्कुल दो नंबर चीज़ों को बिल्कुल मैं नहीं मानता, ना ही दो नंबर लोगों को। तो ये चीज़ें आपको भी अपने माइंड में रखनी होगी, ठीक है, ये चीज़ें आपको समझनी होगी। इसलिए मैं थोड़ा सा गुस्से से बात कर रहा होता हूँ, थोड़ा सा आपको समझा रहा होता हूँ, ताकि आप लोग ये चीज़ें भूलो ना, आप लोग अपने माइंड में रखो ये चीज़ें। वरना यहाँ पे बुजुर्ग बैठे हैं, मैं उनका बड़ा एहतराम करता हूँ, हमारे वालिदैन की जगह पे हैं, एक दो हैं बैठे हैं यहाँ पे, तो माजरत उनके लिए जो मैं अल्फाज इस्तेमाल करता हूँ। तो बाकी ये आपके समझने समझने के लिए मेरा मेन मकसद है आपको समझाऊं, आप, आप आपका माइंड सेटअप ठीक हो, आपको कुछ समझ आए, कुछ हासिल करके जाओ यार। आप फी दे के बैठे हो सब लोग, कुछ हासिल करके जाओ यहाँ से, और कुछ अपनी इसी फिजिकल लाइफ में फिर इससे कुछ फ़ायदा भी लो।
ठीक है। तो बाकी जैसे आपकी साथ भाई आपका जो मैसेज है, आपका जो आपने जो अभी कहा है, आपको क्वेश्चन जो था वो इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट क्लासेस में आपको अप्लाई करना भी सिखाऊंगा कि आपने अपनी साइकोलॉजी बनानी कैसी है, वो आपको चार्ट के ऊपर बताऊंगा। आपको मार्केट खुद बताएगी कि आपने मेरे मेरे साथ चलना कैसे है, मेरे साथ कैसे डीलिंग करनी है। आपको मार्केट की बोली समझाऊंगा कि मार्केट की बोली क्या है, मार्केट अब बोलने क्या जा रही है, क्या कह रही है मार्केट। अब तो जो सारे लोग एक बात मेरे बीच मेरे माइंड में जो जो चीजें आ रही हैं ना, तो ये मेरे स्टेप वाइज नहीं आ रही, जो मेरे पास आ रहा है मैं ऐसे ऐसा सबको समझाता जा रहा हूँ। ये अगर आपके पास कोई पेन है तो नोट करते जाओ, नहीं तो ये क्लासेस मिल जाएगी सबको जिनकी फीसेस क्लियर होंगी और जो रेगुलर क्लासेस ले रहे हैं, ठीक है, जो रेगुलर ले रहे हैं उनको मैं क्लासेस ये रिकॉर्डिंग भी दे दूंगा। ये पब्लिश नहीं होगा मेरा कोर्स, लेकिन यूट्यूब के ऊपर रहेगा, लेकिन वो लिंक के जरिए ही आपको मिलेगा। तो ये ये चीज़ें नोट करते जाओ। मैं मतलब दूसरों की तरह या फिर ऐसा कुछ उसके प्लानिंग नहीं बना रहा। अब ये चीज सब लोग माइंड में रख लो, कभी भी आपने ब्रोकर के चार्ट के ऊपर मार्केट को एनालाइज नहीं करना। समझ आई मेरी बात? सब बोलो ठीक है, सब बोलो कि हाँ समझ आ गई। कभी भी मार्केट के मार्केट को आपने ब्रोकर के साथ, वो मार्केट के ब्रोकर चार्ट के ऊपर आपने एनालाइज नहीं करना।
ठीक है सर।
ये बात अपनी मतलब के माइंड में बिठा दो, ठीक है। ये एक कान से सुन के दूसरे कान को बंद कर दो, वहां से निकल ना जाए। कभी भी ऐसा नहीं करना। हमेशा जब भी मार्केट को एनालाइज करो ट्रेडिंग व्यू के ऊपर ले आओ। मैं आपको बार बार कह रहा हूं, ट्रेडिंग बेशक हम जो ट्रेडिंग व्यू यहाँ पे प्रो यूज कर रहे हैं, प्रो यूज बिल्कुल ना करो, कोई जरूरत नहीं है आपको। आप सिंपल ट्रेडिंग व्यू ले आओ, प्रो यूज करने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। आप क्यों इसकी चार्जेस देते हो पचास साठ डॉलर मंथली? आप लोग सिंपल यूज करो, सिंपल भी ट्रेडिंग व्यू आपको प्रोवाइड करता है, समझ आई। ये ब्रोकर आपको दो नंबरी के साथ करवाते हैं, ये फेक कैंडल बनवाते हैं, ये आपकी साइकोलॉजी को खराब करते हैं, आपके ट्रेडिंग स्टाइल को बिगाड़ते हैं। अब जो सीखे होते हैं उसे भी बर्बाद कर देते हैं। फिर थोड़ा सा सीरियस हो जाओ यार, यहाँ पे क्लासेस हो रही हैं, आप थोड़ा सीरियस हो जाओ, सीरियस लो मेरी चीज़ों को। मैं चीख चीख के बोल रहा हूँ, मेरा गला खराब हो रहा है, ठीक है। तो सीरियस होके लो यार, थोड़ा सा मेरा भी एहसास करो, अपना भी एहसास करो, तो मजाक ना लो इन चीज़ों को, काइंडली प्लीज ये चीज़ें समझो आप लोग। अच्छा, तो कभी भी ब्रोकर के ऊपर आपने, कोई भी ब्रोकर उसके ऊपर आपने एनालाइज नहीं करनी। This is the best way for analyse. ये बेस्ट वे है एनालाइज करने के लिए। हमेशा हम, मुझे अव्वल में ला, चार लाख का लॉस हुआ था जब मैं, मुझे पता ही नहीं था ट्रेडिंग व्यू होती क्या।
तो ये तो एक शफीक दोस्त थे मेरे, उन्होंने मुझे बताया था, शहद साहब यहाँ पे शायद होंगे, वो खुद हालांकि ट्रेडिंग छोड़ गए हैं, लेकिन उन्होंने मुझे बताया था कि ट्रेडिंग व्यू के ऊपर जाओ, वहाँ से आपको एनालाइज चार्ट सही क्लियर मिलेगा, ठीक है। तो ये ब्रोकर आपको फेक वे दिखाते हैं, आपको फेक कैंडल बनवाते हैं। आप देख लो एक्सनेस के, एक्सनेस भी चाहे है, हालांकि ये दूसरों से, दूसरे के निस्बत अच्छा है, लेकिन ये भी आपको फेक चार्ट ही बनवाता है, फेक वे ही दिखाता है। इसकी कैंडल फेक होती है। आप देख लो एक्सएम की कैंडल कभी क्लोज होती है एच फोर की एक घंटे के बाद, और एक्सनेस की पहले हो जाती है। तो ये दरअसल मार्केट के साथ बाज़ औक़ात कनेक्ट ही नहीं होते, ये अपनी अमाउंट इन्वेस्टमेंट करके, इनको पता होता है क्लाइंट को लॉस होता है, तो ये इन, जो इनको लॉस होता है हमें प्रॉफिट हो जाता है, ब्रोकर को प्रॉफिट हो जाता है। जी बोलो क्या बताए
सर मेरा भी यही क्वेश्चन था कि एम टी फोर का जो कैंडल होता है एच फोर का वो बाद में क्लोज होता है और ट्रेडिंग व्यू का पहले होता है, तो ये क्या मसला है, क्या होता है, क्या होता है इसमें?
साद भाई वही तो मैं चीज़ आपको बार बार कह रहा हूँ। ताहिर अपना माइक बंद करो यार ताहिर। अच्छा, तो मैं ये समझा रहा हूँ कि ट्रेडिंग व्यू के ऊपर, ये ट्रेडिंग व्यू जो है ना, ये एक अलग प्लेटफॉर्म है, ठीक है। इसमें आपको ये डायरेक्ट मार्केट के साथ कनेक्ट होता है। इसके अंदर, इसके अंदर भी आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो, पता है, फिर उसकी आपको फी देनी पड़ती है, तो प्रो अकाउंट, अकाउंट को अपग्रेड करना पड़ता है। इसके अंदर आप अपना वही एम टी फोर का अकाउंट ओपन कर सकते हो, लेकिन आप आपको फुल वो फी देने की जरूरत नहीं है। क्यों आप ऐसे पचास साठ डॉलर ज़ाया करते हो? उससे बेहतर है कि आप इधर इसको सिर्फ एनालाइज के लिए यूज करो, बाकी उधर लाट ले लिया करो, देख लिया करो, बस लाट क्लोज कर दिया करो, देख लिया करो और निकाल लिया करो, एस एल उधर से लगा लिया करो। बाकी आपने एस एल का एरिया और सारा कुछ आपने मतलब लॉट्स लेना देना, ये सारा कुछ आपने इधर ही रखना है, इधर ही देखना है, ठीक है ना। उधर
जी सर, मतलब कि क्लोजिंग वगैरह जो होती तो यहाँ से हम डिसाइड करें, वो एम टी फोर से नहीं।
यार एम टी फोर, फोर के चार्ट को दफा मारो यार, उसे देखो ही ना, समझ रहे हो?
ओके सर, ठीक है, ठीक है सर, ओके, हो गया, हो गया सर।
एम मैं चीख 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 के यही बोल रहा हूँ कि एम टी फोर के चार्ट को समझो ही ना, वो कोई चीज, वो आपका दुश्मन है, सबसे बड़ा दुश्मन ट्रेडर का एम टी फोर का चार्ट है। Trading view the best way, ये समझने के लिए बेस्ट वे है, मार्केट के चार्ट को समझने के लिए यही एक प्लेटफॉर्म है जो आपको सही तरीके से बताएगा कि मार्केट की नेक्स्ट मूवमेंट क्या है। क्योंकि नेक्स्ट मूवमेंट क्या बताती है हमें कोई, यार देखो मैं आपको एक बताता हूँ, एक चीज बताता हूँ यहाँ, ये देखो ये, ये candlestick pattern बनते हैं। आप एम टी फोर के ऊपर चले जाओ, ये चीजें आपको नहीं नजर आएगी, इसमें थोड़ा सा फर्क नजर आएगा आपको, ठीक है। और, और ये चीजें जाके देखो, ये कैंडल्स बन रहे हैं यहाँ पे, ये, ये एक एक कैंडल की अपनी अपनी रीडिंग है। ये एक एक कैंडल आपको एक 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 चीज बता रही है कि नेक्स्ट क्या होने वाला है।
ये जो कैंडल्स बन रही है ना, ये ये जो पैटर्न्स बन रहे हैं, ये आपको बता रहे होते हैं कि क्या होने वाला है। मैं आपको यहाँ से कुछ और दिखाता हूँ। ये एक कैंडल है, देखो, ये बता रही होती हैं, इनको समझने की कोशिश करो। ये कैंडल आपको ये बता रही होती है, ये ये कैंडल कि अब क्या होने वाला है। तो ये कैंडल एच फोर के ऊपर, एम टी फोर के ऊपर ऐसी नहीं बनी होगी, उसके कोई और ही शक्ल होगी, और ही डिजाइन होगा, आपको खराब करेगी वो। यहाँ पे जब आओगे तो ये राइट वे बताएगी।
जी बिल्कुल सर, यही क्वेश्चन है मेरे जहन में, जब टेक्निकल वो एनालिसिस शुरू करें ना हम लोग, तो फिर यही क्वेश्चन फिर करूंगा।
हाँ हाँ,
जैसा कि आपने कहा कि ये बता रहे हैं ना कि ये कहाँ तक जाएगी और क्या कर रहा है, तो ये क्वेश्चन बाद में इंशाल्लाह आपसे पूछ लूंगा।
मैं इंशाल्लाह सब क्लियर करूंगा इंशाल्लाह सब।
आप जारी रखो।
बाकी मैं डेली के एनालाइज भी दे देता हूँ। देखो छह दिन होने वाले हैं, सात दिन हमारी क्लासेस हो चुकी हैं, हमारा एक एक एनालाइज यहाँ पे गलत गया है नहीं गया, सबके हमारे अल्हम्दुलिल्लाह टीपी हिट हुए हैं यहाँ पे, सबके, एक भी अभी तक हमारा ऐसे हिट नहीं हुआ। उसकी रीजन क्या है? यही रीजन है कि एक तो हमने अच्छे ही वे पकड़ा हुआ है, हम जिस रास्ते के ऊपर चल रहे हैं ना उसके ऊपर कांटे नहीं है, और वो रास्ता जो है ना बिल्कुल सीधा हमारे शहर की तरफ जाता है। ये जो और रास्ता शहर की तरफ जाता है और जाता भी मतलब कि बहुत कम फासला हमें तय करना पड़ता है। ये जो ब्रोकर आपको दिखा रहे होते हैं ना रास्ता, वो ऐसा समझ लो अगर आपको लाहौर जाना है ना मुल्तान से, तो वो आपको पहले ले जाते हैं बलोचिस्तान, उसके बाद कराची, और फिर आके जाते हैं आपको लाहौर। तो आपने वो रास्ता नहीं पकड़ना, आपने ये रास्ता पकड़ना है मुल्तान वाला, सीधा सीधा लाहौर, दो चार घंटे लगते हैं यहाँ से। समझ रहे हो? ये बातें आप आपकी जबान में आपको समझा रहा हूँ, ये चीजें समझ आ रही हैं सबको। तो ये चीज बाइंड से निकाल दो कि आपने किसी और ब्रो, और ब्रोकर के ऊपर एनालाइज करना है, ठीक है। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, दफा करें उसे एम टी फोर को। तो उसके बाद ये क्लियर। उसके बाद आ जाती है जो बात मैं कर रहा था कि आपने दस परसेंट अपनी इन्वेस्टमेंट का निकालना है, ओ सॉरी एक परसेंट डेली के ऊपर, डेली बेस के ऊपर एक परसेंट निकालें, बस यही रेशियो रखें, तीन वाली को फिलहाल छोड़ें। पहले छह मंथ खुदारा मेरी बात के ऊपर गौर करें, इसके ऊपर तवज्जो दें, पहले छह मंथ मेरी बात मान लें, बार बार कह रहा हूँ, छह मंथ मेरी बात मान लें, सिर्फ एक परसेंट निकालें अपनी इन्वेस्टमेंट का। जिसके पास हजार डॉलर इन्वेस्ट है वो सिर्फ और सिर्फ दस डॉलर निकाले बस। यार दस कोई कम नहीं है, दस के पीछे आपको मंथली पचास हजार बच रहा है, दो अगर आपने दो लाख इन्वेस्ट किया हुआ है तो कोई भी बिजनेस ऐसा नहीं देता आपको। इसमें कोई आप बेलचा नहीं मार रहे, इसमें आपको कोई मजदूरी, आप कोई मतलब के कोई या मजदूरी नहीं कर रहे आप, आप इसमें आपकी जान के ऊपर कोई ईंटें नहीं उठा रहे आप।
आप सिर्फ चार्ट को देखते हो, टेक्निकल को देखते हो, अपने सामने मोबाइल को खोलते हो, उसके ऊपर ट्रेडिंग व्यू को देखते हो, और कोशिश करो, कोशिश करो जितना ज़्यादा हो सके कोई छोटा मोटा जिसके जो थोड़ा सा अफोर्ड नहीं कर सकता, छोटा मोटा ही ले ले यार। ट्रेडिंग व्यू हर लैपटॉप के ऊपर चल जाता है, कोई छोटा मोटा लैपटॉप ले ले, कोर आई टू ले ले, ठीक है, आई फोर ले ले, कोई इशू नहीं। कोशिश करो लैपटॉप के ऊपर मार्केट को एनालाइज करो। मोबाइल के ऊपर भी बड़ी घुटन होती है और आप लोग नहीं कर पाओगे मोबाइल के ऊपर। हमें तो अब हो चुका है काफ़ी अरसा, लेकिन मैं आपको यही मशवरा दूंगा कि लैपटॉप के ऊपर कोशिश करो लोग। नहीं तो अगर जिसके पास नहीं है, जो अफोर्ड नहीं कर सकता, तो फिर वो मजबूरी है करे, लेकिन कोशिश करो उसके ऊपर करो, ठीक है। तो उसके बाद <clears throat> आपने सिर्फ दस परसेंट निकालना है, दस परसेंट से ज़्यादा ना निकालो। मेरी बात को गौर से सुनो, आप लोग दस परसेंट से ज़्यादा मार्केट से ना निकालो, ठीक है। ये मेरी बातें, यही साइकोलॉजी है ट्रेडिंग में, यही चीज़ें हैं जो मैं आपको बार बार समझा रहा हूँ। इसके अलावा कोई रॉकेट साइंस नहीं है इधर कि जो आपको बतानी पड़ जाए कि ये मुश्किल है, ये ये आप लोगों को लोग लोग मुश्किल करके बता रहे होते हैं। ये आपको ये चीज़ें समझनी है, ये ट्रेडिंग इतनी मुश्किल नहीं है यार। बस इसमें आप अपने माइंड के ऊपर, अपने जज्बात के ऊपर कंट्रोल रखो, अपने अपने मतलब के माइंड को थोड़ा सा फ्रेश रखो, ज़्यादा लालच की हवस निकाल दो अपने अपने माइंड से, लालच ना करो ज़्यादा। यहाँ तक सब बातें क्लियर हैं, मुझे सब बताएं। आज की जो बातें की हैं मैंने, ये थोड़ा समझ आई है प्रॉफिट की रेशो रख के और उसके अलावा चार्ट के वगैरह से हवाले से कि कहाँ से देखना है सारा कुछ, ये समझ आया है ना आपको?
जी बिल्कुल सर।
किसी का कोई क्वेश्चन है तो पूछो, यहाँ से कोई क्वेश्चन है तो पूछो मुझसे। यार आगे तो आप लोग क्वेश्चन नहीं पूछते, ये मरी हुई क्लास है, पता नहीं मुर्दा लाशें हो आप लोग यार, सोए पड़े हो।
सर ये साइकोलॉजी के हवाले से मैं भी कुछ कहना चाहूंगा।
हाँ हाँ बोलो।
अगर कोई बंदा अगर कोई बंदा ऐसा समझे कि मैं ये बिजनेस जो ऑनलाइन बिजनेस कर रहा हूँ ये फिजिकल है, ऐसा समझे, जैसा कि कपड़े का हो, मेडिसिन का हो, और मेडिसिन और कपड़े में दो लाख पे एक महीने में चालीस हजार कोई भी नहीं कमा सकता, मतलब कि दस हजार भी नहीं कमा सकता। अगर कोई बंदा समझे कि मैं फिजिकल बिजनेस कर रहा हूँ, सिर्फ कर तो ये forex में है ना, तो आ, वो क्या कहते हैं, समझ ऐसा लेके हम फिजिकल कर रहे हैं, और फिजिकल के रेशो जो है ना वो बहुत कम है।
हम्म।
ये फिर, वो क्या कहते हैं सर, वो <laughs> forex से, तो फिर वो बंदे का वो साइकोलॉजी बन जाता है।
हम्म। forex से। हाँ बिल्कुल, आपका अच्छा व्यू है, आपके अच्छे अंदाज से, अपने माशाल्लाह पठाने अंदाज से बताया है, लेकिन बहुत अच्छा बताया आपने, खुशी हुई मुझे कि बात को समझा है। बाकी
जी जी बिल्कुल, वो उर्दू में थोड़ा मसला होता है ना, हम पठानों को जितना भी आ जाए ना तो हम वो नहीं कर सकते।
ब्रो मुझे
<laughs>
मुझे पश्तो भी आती है, परेशान ना हो, मैं पश्तो में रहा हूँ काफी अरसा, पश्तो भी आती है, आप पश्तो में सवाल कर दिया करो, नो इशू। अच्छा जी, अच्छा तो अब बात आती है मेरी बात, अब अब देखो भाई ने जो सवाल किया है इसके ऊपर एक तो सब लोग नहीं करते, मुझे इस बड़ा दुख होता है कि मैं चीख चीख के बोल रहा होता हूँ, सब लोग क्वेश्चन नहीं पूछते।
अच्छा ठीक है सर।
मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, जो जितना क्वेश्चन पूछेगा उतना ज़्यादा सीखेगा, जितना क्वेश्चन करोगे उतना ज़्यादा सीखोगे, आपकी सारी चीज़ें क्लियर होंगी। तो आपका क्वेश्चन क्या था यार कि हाँ देखो एक चीज़ याद रखो, अब मैं हूँ ना, ठीक है, मैं ट्रेडिंग कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह यार, मैं मुझे पाँच छः साल हो गए, मैंने कभी घर से एक रुपया भी नहीं लिया, मैं घर को देता हूँ, ठीक है, मैं सिस्टर्स को, सिस्टर की फीसेस वगैरह, बड़े भाई के, बड़ा भाई मेरा जो है ना, उन्होंने डिग्री की हुई है, लेकिन हमारे मुल्क के हालात के आपको पता है, तो उनके, उनको भी सपोर्ट करता हूँ काफ़ी, अब्बू को भी सपोर्ट करता हूँ, अम्मी को भी, तो काफ़ी। हालांकि मैं मतलब कि सारा मैं अपने अखराजात, यूनिवर्सिटीज़ है मेरी, यूनिवर्सिटी की फ़ी है, आईटी है, उसके बाद मैं एलएलबी कर रहा हूँ, अभी मैंने एडमिशन लिया है, और उसके अलावा मेरे सारे अखराजात हैं, यहाँ तक कि मेरे दोस्तों को भी मतलब जो है ना थोड़े बहुत उधर भी मैं कर देता हूँ। तो ये सारा चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ से है मेरी, ठीक है। लेकिन उसके बावजूद भी मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, उसके बावजूद भी याद रखो कि कोशिश करो forex से जो प्रॉफिट निकलता जाए ना, उससे थोड़ा सा इकट्ठा करते जाओ साथ साथ। ये आपको, आपको एक मतलब मशवरा दे रहा हूँ, ठीक है, जो करना चाहे तो ये हमेशा याद रखो कि हमारे बड़े कहते हैं, सब लोग सुन, पता होगा सबको कि कभी भी सारे अंडे एक टोकरी में डाल ना डालो, एक टोकरी में कभी भी सारे अंडे ना डालो, क्योंकि जब टोकरी टूटेगी तो सारे के सारे अंडे टूट जाएंगे। इसलिए कोशिश करो दो चार एक टोकरी में डाल दो, दो चार और में, दो चार किसी और में। अब सारा का सारा इसके ऊपर भी डिपेंड ना करो। देखो मैं आपको अपनी सीक्रेट बताऊं, अपनी बात बताऊं, मैं आपको ये सीरियसली कह रहा हूं, मुझे शर्म नहीं आती अपने साहब का एक सच बताने में, ठीक है। तो मैं रियलिटी के ऊपर ही मैटर करता हूँ, रियलिटी बताता हूँ और रियलिटी के ऊपर ही बिलीव करता हूँ। यार खुदा कसम मेरे पास ऐसे ऐसे दिन भी आते हैं जब पूरा पूरा वीक मुझे ट्रेड नहीं मिलती, मैं देखता रहता हूँ मुंह को ऐसे, इस मार्केट को देख के परेशान हो देता रहता हूँ, यार आज पूरा वीक हो गया ट्रेड नहीं मिल रही। अब पूछो क्या रीजन है उसकी, किसी के माइंड में कोई रीजन आई है, पता आया क्यों नहीं मिल रही लेट? पूछो जरा, कोई कोई किसी के माइंड में कोई चीज आई है कि क्यों नहीं मिल रही होगी?
सर आप असल में असल में सेटअप का इंतजार करते हैं, जब तक सेटअप ना मिले आप नहीं ट्रेड करते। वरना हमने देखे हैं ऐसे लोग जो, जो मतलब सिग्नल प्रोवाइडर हैं कि वो हर रोज ट्रेड देते हैं, चाहे एसएल हो चाहे टीपी हो, ट्रेड उन्होंने देना होता है।
बिल्कुल बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट, ये चीज है। चलो शुक्र है कि अब जो है ना कुछ ना कुछ बेहतरी आ रही है, लेकिन अबरार साहब चुप है, मुझे बड़ा अफसोस है, हालांकि बड़े सीनियर हैं, काफी कुछ नॉलेज है इनके पास। चलें जी यूनिस साहब बहुत बहुत अच्छे। यही चीज है कि लेवल का इंतजार करो भाई, लेवल से जो लॉट लोगे ना, उसका मजा ही कुछ और है। मैं आपको यहाँ से थोड़ा सा चार्ट के ऊपर, चलो हम चार्ट के ऊपर थोड़ा सा आ जाते हैं। ये था जी हमारा लेवल। ये शायद यूनुस साहब आप थे या किससे, कौन थे, शमस भाई थे मेरे ख्याल में। आप लोगों ने पूछा था कि यहाँ से क्या होने वाला है, तो मैंने आपको सीधा बड़ा लेवल ये बताया था, लेकिन हमारा फर्स्ट टारगेट ये था, ये लेवल। इसके बाद हमने थोड़ी सी इसकी बुलिश थी। फिर मैं मैसेज देख लूँ, सर टाइम फ्रेम कौन सा यूज़ करें यार, एसएल बड़ा हो जाता है। देखो मेरी बात सुनो, आप हजार डॉलर, मेरी बात ने सबसे गौर से सुनो ना, रूल जो फॉलो मैं बता रहा हूँ उनको फॉलो करो तो एसएल बड़ा नहीं होता यार। क्यों एसएल बड़ा हो जाता है? सबसे पहली बात, आपका दिमाग तब खराब होता है जब आप एम टी फोर के चार्ट को देखते हो, वहां पे आपको एसएल बड़ा लग रहा होता है। ओ मेरी जान, एसएल वहां पे बड़ा नहीं होता, वहां पे आपको लग रहा होता है इतना बड़ा नहीं होता। ट्रेड को, ट्रेड के दो ज्यादा तरफ वन रेशो टू करो बस, वन रेशो थ्री की तरफ भी ना जाओ। वन रेशो थ्री वो करते हैं जिनके पास इन्वेस्टमेंट बड़ी होती है। आपका हजार डॉलर है तो ज्यादा से ज्यादा वन रेशो टू करो, वरना वन रेशो वन के साथ ही काम करो। इसमें भी आपको कामयाबी है यार, क्योंकि मैं आपको वो रूल्स बताऊंगा, वो चीजें बताऊंगा जिनमें से आपकी कम से कम भी दस में से सात लॉट इंशाल्लाह प्रॉफिट में जाएंगी। ठीक है, सात में से तीन कैसल भी उठ जाए तो आपको कितनी बचती हैं, चार लॉट बच रही हैं। मीन्स अगर आप एक वीक में आपकी चार लॉट प्रॉफिट में जा रही हैं तो आप चार और दस, आपका डेली का टारगेट कितना है, दस डॉलर, चालीस डॉलर, चालीस को आप जरा टू फोर्टी से ज़रब दो, मे बी दस हज़ार एक वीक पे आपको बच रहा है। और दस हज़ार को आप जरा चार से ज़रब दो, आपको बच रहा है चालीस हज़ार मंथली। इन्वेस्टमेंट कितनी है, दो लाख, और रिस्क कितना है, वन परसेंट। समझ आ रही है मेरी बातें, समझ आ रही है ना? तो वहां पे आपको चार्ट, आपकी वो चार्ट साइकोलॉजी खराब करता है, और आपको क्योंकि पैटर्न का पता नहीं होता, मार्केट का आगे पीछे का पता नहीं होता। गोल्ड हमेशा अपनी हिस्ट्री रिपीट करता आया है। मैं आपको बताता हूँ, ये जो एरिया है ना, ये चीज एक आपको और चीज बताता चलूं मैं, ये चीज माइंड में रखना। ये देख रहे हो, इस एरिया के अंदर कल एक बंदा आया है, मार्केट सिर्फ इसी एरिया में घूमती रही है, और मैं कह रहा था कि एक मंथ यहाँ से यहाँ पे ही रहेगी, एक से दो मंथ। ये जब सोलह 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 पे ऊपर थी, मैंने कहा था ग्रुप में जाओ देखो कि यहाँ से उठेगी और 1800 और 1720 के दरमियान जो है ना, 1850 और सत्रह सौ, सत्रह सौ चालीस के, सत्रह सौ अस्सी, सॉरी, 1850 और 1780 के दरमियान ये एक दो मंथ रहेगी, इससे ज्यादा भी रह सकती है। ये इसका मतलब के रेंजिंग जोन है, यहाँ पे रेंज करेगी, रुक जाएगी। तो ये इस एरिया के अंदर एक बंदे ने अभी यहाँ पे सात लाख का लॉस किया है। वो मुझे कल कह रहा था मुझे कि सर मेरा ये हुआ है, तो बताओ कैसे किया है उसने।
यही उसने चबलियां मारी हैं सारी।
बार बार ट्रेड करने से कभी ऊपर कभी नीचे ट्रेड।
बार बार ट्रेड करने से वही लेवल का इंतजार नहीं किया, सात लाख का लॉस कर दिया उसने। मार्केट इसी एरिया के अंदर ही है, इससे ज्यादा नहीं जा रही। तो ये देखो बता रहा था आपको लेवल। असल में यार एक चीज छुटती है ना, तो अब बताने पे बैठ जाऊं ना तो मैं सुबह तक भी बताता जाऊं, एक क्लास एंड नहीं होगी, ठीक है। <laughs> तो ये चीजें आपको ना इंशाल्लाह ऐसे ऐसे क्लियर होंगी। बाकी मैं कोशिश करूंगा जब लोग आप लोग जब तक आप लोग खुद नहीं कहोगे कि सर हमें सारा कुछ आ गया है, तो तब तक ये क्लासेस एंड नहीं होंगी इंशाल्लाह, तब तक हम लोग जारी रखेंगे इसे, ठीक है। तो परेशान नहीं होना, हम आपको फिर
सर हम चार्ट की तरफ कब मतलब किस क्लास में आएंगे एनालाइज की तरफ?
यार पहली बात तो ये है कि देखो सात दिन हो चुके हैं, सातों दिन ही मैंने आपको एंड के ऊपर चार्ट भी दिखाया, अभी मैं आपको चार्ट की तरफ ही ले जा रहा हूँ, तो चार्ट का एनालाइज भी साथ साथ में देता जा रहा हूँ। बाकी हम मुकम्मल जो चार्ट होगा ना हमारे चार्ट को तीन चार, यार चार्ट को कितना मुश्किल क्यों ले रहे हो मुझे ये बताओ, चार्ट में कौन सी रॉकेट साइंस है? हम्म
नहीं रॉकेट साइंस तो <laughs> जैसे आप समझा रहे हैं बिल्कुल कोई भी नहीं है लेकिन मसला ये है ना कि हमारे लिए तो अभी मतलब रॉकेट साइंस वाला हिसाब मुझे पता कुछ भी नहीं है मतलब लेवल्स निकालने आप तो बेसिकली लेवल्स बेस पे बात कर रहे हो ना तो हमें ये कोई आइडिया ही नहीं है।
यार मैंने आपको सबसे पहले यही कहा था कि क्लास लेने से पहले ही कहा था, सब लोग मेरी बात सुन लो, पिछली जो भी चीज़ें क्लास से लेके आए हो, जहां से भी कोर्स करके आए हो, सबको एक दफ़ा अपने माइंड से साफ कर लो, डेटा फॉर्मेट कर दो, अब न्यू फाइल ऐड करो अपने माइंड में जो मैं आपको दे रहा हूँ, इसके ऊपर वर्क करो, देखो फाइल चलती है कि नहीं चलती। तो ये पीछे वाली चीज़ें निकाल दो, ये नाम, ये ट्रेडिंग के नाम, ये फलां पैटर्न, ये फलां टेक्निकल, ये सपोर्ट, ये फलां, ये फलां, नहीं, सिंपल चार्ट, उसके ऊपर simple level level simple mind setup. अब मैं सिर्फ काम करवा रहा हूँ, आपका माइंड सेटअप बना रहा हूँ, आपको आपके दिमाग को थोड़ा सा मैं कोशिश कर रहा हूँ चीख चीख के जो बोल रहा हूँ और गुस्से से बात कर रहा हूँ कि आपका माइंड बने, आपको थोड़ा सा ऊंची आवाज में समझ आएगी ना कि बंदा इतनी मेहनत कर रहा है यार, थोड़ा सा चीख रहा है, तो एहसास करने करो, एहसास मेरा भी करो कि आपके माइंड में ये बातें बैठे, समझो, ठीक है। और उसके बाद टेक्निकल के ऊपर आएंगे यार, हम चार्ट के ऊपर ऐसा आएंगे कि अब मैं यहाँ से स्टूडेंट को कहूंगा कि हाँ भाई अब नेक्स्ट मूव बताओ आप ट्रेड का, वो खुद निकालेगा और अगले दिन वही ट्रेड वैसे ही होगी इंशाल्लाह। यार मैं ये कह रहा हूँ कि आगे वाली जो हमारी एंड की क्लासेस होगी ना, मैं खुद स्टूडेंट को कहूंगा, किसी को माउस पकड़वा दूंगा, किसी एक को भी, तो मैं उसे खुद कहूंगा कि हाँ भाई यहाँ से आप निकालो, लाट निकालो, अब ट्रेड निकालो, नेक्स्ट नेक्स्ट मूव क्या होगा, तो वो खुद निकालेगा। और इंशाल्लाह इंशाल्लाह देखोगे आप लोग खुद सामने देखोगे कि मार्केट अगले दिन वैसा ही मूव करेगी। बस चार्ट इतना आसान है, अपनी अपने माइंड के ऊपर फोकस करो, अभी चार्ट को तरफ ना जाओ। दस मिनट रहते हैं यार, ये चीजें मैं क्लियर करता हूँ थोड़ी सी, फिर क्लास क्लोज करते हैं। तो आज काफी शादी के ऊपर था मैं सारा दिन, तो उधर ही मसरूफ रहा। अभी यार इसके ऊपर तवज्जो दो भाई, अभी उधर उधर की बातें छोड़ो, चार्ट को हम सीख लेंगे। ये अभी भी बता रहा हूँ, चार्ट को थोड़ा सा देखो, ये देखो कि यहाँ से हमने लेवल का वेट किया। मैं क्यों नहीं, मुझे एक एक वीक <laughs> लाट नहीं मिलती, तो मार्केट लेवल के ऊपर आती ही नहीं है, मैं लाट कैसे लूँ यार, परेशान हो जाता हूँ मैं। तो अब देखो मार्केट लेवल के ऊपर आई, इसने टेस्टिंग दी, इसका लेवल क्या था? लेवल ये होता है कि इसकी क्लोजिंग पकड़ो, इसकी लास्ट स्पाइक पकड़ो, पकड़ो, इसकी क्लोजिंग और इसकी लास्ट स्पाइक पकड़ो, ये नहीं। इसके दरमियान जब भी मार्केट घुसे एंटर हो जाओ, बस मार्केट घुसी मैं एंटर हो गया। अब मैंने यहाँ से जितना रिवार्ड लेना है उतना ही मैंने एसएल रखना है।
नहीं तो सर इसके ब्रेक होने का कोई भी हो सकता है ना चांस, तो उसका इंतजार नहीं करेंगे हम?
नहीं देखो ना, वो तो मैं बता रहा हूँ आगे, थोड़ा सा तो सुन लो, हौसला रखो, मैं बता रहा हूँ सर। तो ये देखो कि बड़ी अच्छी बात है, आपने वैसे गलती पकड़ी है, ये मैं खुद ही के ऐसे करके गया हूँ, ठीक है। अब ये देखो, देखो इसका माइंड खुला है, किसी का माइंड नहीं खुला इधर। उसने कहा है कि ये क्यों आप ऐसे घुसे जा रहे हो, मैं कह गया हूँ कि लफ्ज कि जब भी इसके अंदर आए आप घुस जाओ, ठीक है। तो सिर्फ यूनुस साहब ने पकड़ी है, यूनुस साहब वेल डन, बाकी किसी ने नहीं कहा कि जरा आपने ऐसे क्यों कह दिया घुस जाओ। इसके अंदर जब घुसना है, ये एच फोर का चार्ट है भाई, ऐसे नहीं घुस जाना इसके अंदर। ये स्पाइक क्या पता स्पाइक, ये स्पाइक ना लगाए, थोड़ा सा नीचे आके दोबारा ये ऊपर क्लोजिंग दे दे, फिर नहीं। अब नीचे वाले टाइम फ्रेम में चले जाओ, इस एरिया के अंदर जब घुस जाए ना मार्केट, अब फिर एच वन में आ जाओ या एम थर्टी में। एम थर्टी को वैसे थोड़ा सा वो वीक है, उसको मैं मानता नहीं हूँ। एच वन के ऊपर आ जाओ। अब इसका एच वन पकड़ते हैं, देखो किसी लेवल का एच वन पकड़ते हैं हम लोग। हाँ जी ये लो, मजा आया अब यूनुस साहब देख रहे हो?
जी सर।
अब बताओ लाट लोगे इधर से नहीं लोगे सेल की?
डेफिनेटली जब उसने सर उसको कह सकते हैं रेजिस्टेंस मिली है ऊपर, तो इसने पुल बैक किया, तो उसके बाद ली जा सकती है बिल्कुल।
अब लोगे कि नहीं लोगे ये लेवल बताओ मुझे। ये जो मैंने ये मार्क किया है इसके अंदर आपको कुछ नजर आ रहा है, कुछ पैटर्न?
सर
जी इसी की मैं बात कर रहा हूँ सर कि उसको रिजेक्शन मिली है ना।
हाँ तो अब देखो, अब वहां से हमें कंफर्मेशन नहीं मिल रही थी, यहाँ से कंफर्मेशन कंफर्मेशन मिल चुकी है भाई। ये ट्रेंड जो था ना, ये इस ट्रेंड में जो मार्केट चल रही थी, बस ये ब्रेक हो गया है। अब यहाँ पे क्यों, उसकी रीजन क्या है? एक तो हमें यहाँ से, ये यहाँ से हमने लॉट नहीं ली, इस एरिया में नहीं ली, इस एरिया में भी ले ली, हालांकि यहाँ से भी चांसेस लग रहे थे कि ब्रेक हो गए, नहीं, हमने फिर भी इंतजार किया है कि यार इसकी जो असल लेवल है ना, रेजिस्टेंट तो इस एरिया में है, तो यहाँ से अगर इसे रिजेक्शन मिली तो ये सेफली ट्रेड है, ये सेफ ट्रेड है। यहाँ से कोई रिवर्सल मिलता है, बैठ जाओ भाई। हाँ अब आती है बात, थोड़ा सा अपने टाइम फ्रेम में दोबारा आ जाती है। तो ये कंफर्मेशन क्लियर, क्लियर हुई ना कि कंफर्मेशन कैसे करनी है, क्लियर हुई सबको?
बोलो यार, कहाँ सोए पड़े हो?
ਜੀ। ਦੱਸ।
चलें जी। तो
ਕੰਮ ਕੀ ਹੈ?
हैं?
ਭਾਈ ਮੀਟਿੰਗ ਕੇ ਆਣ ਕੇ ਦੋ ਮਿੰਟ ਰੁਕ ਜਾਓ ਫਿਰ।
सर ये सर ये आपने जो कहा ना कि कंफर्मेशन का, तो बाज़ औक़ात तो कुछ होते हैं ना रीटेस्ट ट्रेडर्स भी, तो रीटेस्ट तो यहाँ पे ऐसा उस तरह नहीं इसने किया ना।
ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੰਮ ਹੈ ਤੇ ਦੱਸ ਦੇ ਫਿਰ। ਤੇ ਦੱਸ ਦੇ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੰਮ।
सॉरी, समझा नहीं मैं बात को।
सर देखें, एक बार रिजेक्शन मिली तो बाज़ कहते हैं कि जी रीटेस्ट पे एंट्री लेनी है, आपने फर्स्ट रिजेक्शन पे नहीं लेनी, हो सकता है कि जी फिर मार्केट ऊपर जाए।
तो यार देखो, एच फोर एच वन में दोबारा वापस आ जाओ, दोबारा समझाता हूँ।
सेफेस्ट उसी को। जी सर।
यार ये क्या हो गया इसको, मैं आपको दोबारा सिखाता हूँ। ये जो कहते हैं ना, वो भी अपने हिसाब से ठीक कहते हैं, लेकिन मैं आपको दोबारा समझाता हूँ। ये चीज़ आप दोबारा मैं आपको बाद में बता दूंगा, समझ नहीं आएगी, चार्ट के ऊपर ही थोड़ा सा बता देता हूँ, वैसे टाइम थोड़ा रहता है सर। अच्छा जी, लोग कहते हैं कि यहाँ से, वैसे तो पहले लोगों की बात ना मानो कभी भी, लोग ये भी कहते हैं कि यहाँ से बाय कर लो <laughs> कह रहे होते हैं उस टाइम, कहा भी था कुछ लोगों ने। एक तो ये चीज़ रिजेक्शन मिल गई। अब मुझे ये बताओ कि इसका दोबारा टेस्ट हुआ है कि नहीं हुआ इस एरिया का?
सर ऊपर के लेवल का टेस्ट तो नहीं हुआ।
हम्म,
ये नहीं हुआ, दोबारा तो नहीं हुआ ऊपर वाले लेवल का।
तो फिर अब क्या करें, अब उनकी बात माने ना माने?
अब तो बात ये है कि उनकी बात माने तो फिर ट्रेड निकल जाएगी।
हाँ जी, अब अब क्या करना है, अब देखो मैं बताता हूँ। अब लॉट तो हमने यहाँ से इस एरिया से ले ली,
सर ये ने रिजेक्शन दी है, इस कैंडल का पूरा क्लोज होने का वेट करें उसके बाद
कैंडल क्लोजिंग का वेट करना है भाई। अब देखो ये कैंडल क्लोज हो गई, अब आपने इस कैंडल वैसे इस कैंडल के हाफ का वेट करना है। इस कैंडल की क्लोजिंग के ऊपर जब मार्केट आए ना दोबारा, यहाँ से एंट्री लेनी है आपने। इस जो इसकी क्लोजिंग हुई है ना, देखो ऊपर इसकी जो बॉडी के ऊपर वाली साइड है, इसके ऊपर जब भी दोबारा मार्केट आए तो यहाँ से एंट्री लेनी है। देखो यहाँ पे आई है ये मार्केट दोबारा, ये इस एरिया में आई है, तो यहाँ से आपने, आपने इस इधर से
मतलब के रिजेक्शन वाले जो रिजेक्शन कैंडल है उसकी बॉडी अगर दोबारा आए तो फिर हमें एंट्री लेनी है।
यार रिजेक्शन तो यहाँ पे कंप्लीट होनी चाहिए थी इसकी, लेकिन वहां पे नहीं आई ना, बस इसकी बॉडी को पकड़ो, ठीक है। थोड़ा कम रिस्क लेते हो तो इसकी बॉडी को पकड़ना, कोई लोग नहीं पकड़ते।
तो फिर सर एसएल जो होगा वो भी फिर इसकी बॉडी के ऊपर ही आना चाहिए ना, वो जोन से ऊपर लगा हुआ है।
नहीं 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 नहीं, एसएल आपका जितना रिवार्ड उतना, अब ये रेजिस्टेंट का एरिया काउंट होगा सारा। बाकी यार टाइम थोड़ा रहता है, मजा नहीं आएगा।
ठहरो, मैं इसको पहले से टाइम फ्रेम में बड़े में ले जाता हूँ। यार ये रेजिस्टेंट का एरिया काउंट होगा फिर, क्योंकि ये रेजिस्टेंट के ऊपर ये हलचल हो रही है। बड़े टाइम फ्रेम की रेजिस्टेंट है ये। एच फोर के आप बेशक किसी एक कैंडल को ही निकाल लो। एच फोर में अगर ये एक कैंडल भी आपको इन्वर्टेड doji बना हुआ है ना, ये इसी को पकड़ लो, उसके बाद बैठ जाओ। इसके, इसकी क्लोजिंग के ऊपर बैठ जाओ, इसकी क्लोजिंग के ऊपर जब भी मार्केट ऊपर आए, ये देखो। इसके टेस्ट का वेट कोई करता है, कोई नहीं करता, लेकिन मैं नहीं करता। मैंने यहाँ से लॉट ली, ये मेरा एसएल था, इनके ऊपर ये ये रेजिस्टेंट जोन था, रेजिस्टेंट जोन के ऊपर पचास पिप का एसएल था मेरा। टीपी था इसका फर्स्ट पचास pip, second TP hundred pip, sorry डेढ़ सौ पिप मेरे ख्याल में, या फिर हंड्रेड, एंड थर्डली ये था हमारा। सेकंड टीपी वही होगा जो नेक्स्ट लेवल होगा। नेक्स्ट लेवल कहाँ से निकाला है मैंने? ये यहाँ से नजर आ रहा है सबको कि अगर ये एरिया ब्रेक हुआ ना, ये एरिया नीचे ब्रेक हुआ, ये शेडो टाइम फ्रेम में ब्रेक हुआ होगा, तो उसके बाद ये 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 एरिया कंफर्म है, फिर ये इस एरिया तक मार्केट का आना लाजिम है, ये इस एरिया तक नीचे।
सर
अगर ये ब्रेक हुआ तो फिर इस एरिया तक आना लाजिम है। समझ आ रही है?
सर ये एस एल एस एल जो है ना ये तकरीबन हंड्रेड पिप्स हो गया है फिर जो आपने वो रेजिस्टेंट के ऊपर लिया है।
यार ये देखो, ये कोई लाट लग रही है, बाईस का एरिया लगा लो, बाईस से, और एसएल बन रहा है अट्ठाईस, साठ पिप का एसएल बनता है भाई, हंड्रेड का नहीं बनता। चलो हंड्रेड ले लो, इसका टीपी भी रिवार्ड भी बाईस से लाट लेते हो। अब रिवार्ड इसका देखो कहाँ बन रहा है, फर्स्ट रिवार्ड कितना बन रहा है, बाईस से ये बन रहा है कोई बारह का एरिया। अब बताओ हंड्रेड पिप रिवार्ड भी तो ये बन रहा है, वन रेशो वन हो गई ना पूरी, लगी समझ?
हंड्रेड हंड्रेड हो गया। जी जी बिल्कुल।
हाँ, तो जब ये मार्केट एक बार अपना लेवल बना दे ना एक स्ट्रक्चर, तो उसको ये पूरा करती है यार, एटी परसेंट पूरा कर जाती है। बाद औकात न्यूज इसको खराब कर जाती है। जब भी आपका टेक्निकल, मेरी बताई हुई चीजों में जब भी आपका कुछ फेल होगा ना, वो आपका टेक्निकल फेल होगा, और टेक्निकल तब फेल होगा जब फंडामेंटल न्यूज आएगी, वरना टेक्निकल फेल नहीं होगा। अब क्लासेस एंड होने जा रही है यार, एक मिनट रहता है, तो इंशाल्लाह कल को फिर आपके सवाल होंगे और पूछेंगे, बताएंगे। और फिलहाल गोल्ड की डायरेक्शन यहाँ से सेलिंग है, जब तक ये इस एरिया से नीचे नहीं ऊपर नहीं क्लोज देता। यहाँ पे भी हमको पूरा अपना रिवार्ड मिल चुका था, कल ही मैंने बताया था कि यहाँ से ये सौ पिप पड़े तो ये सौ पिप हमें दे गई थी, ठीक है, ये सौ पिप यहाँ से हमें मिल, मिल गए थे यहाँ से। तो अब यहाँ से सेलिंग दोबारा हो सकती है, नहीं तो इसके ऊपर क्लोजिंग होगी तो फिर ये, ये एरिया है बुलिश का, ठीक है। तो फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट कल को बात करेंगे, जो भी होगा देखेंगे। तो फिलहाल के लिए इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह फिर अल्लाह हाफिज।
ठीक है सर एनालिसिस शेयर करो सर जो आपने अभी वो कर दिया।
हाँ, यहाँ से ही देख लो यार, बाकी मैं शेयर कर दूंगा ग्रुप में।
Okay sir okay sir.
Okay जी, सबको फिर अल्लाह हाफिज।